प्यारे बच्चों, आज का हमारा काम जो कि पाठ सुनीता की पहिया कुर्सी से लिया गया है बेटा, ये प्रश्न उत्तर है। चलिए पहले समझते हैं इन प्रश्नोत्तर को। प्रश्न एक है, सुनीता को सब लोग गौर से क्यों देख रहे थे? इसका आंसर है बच्चों कि सुनीता को सब गौर से इसलिए देख रहे थे क्योंकि वह अपने पैरों से चलने फिरने में असमर्थ थी और पहिया कुर्सी में बैठकर चल रही थी। बेटा पहिया कुर्सी यानी कि व्हील चेयर, ठीक है। अगला प्रश्न है बेटा, सुनीता को दुकानदार का व्यवहार क्यों बुरा लगा? आंसर है, सुनीता ने पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया ही था कि दुकानदार ने थैला उसकी गोद में रख दिया। दुकानदार का इस तरह दया दिखाना उसे अच्छा नहीं लगा। कितनी स्वाभिमानी लड़की है ना सुनीता, ऐसे ही हम सबको भी होना चाहिए। इसी के साथ बेटा अगला जो प्रश्न है वो है मज़ेदार, इसका हेडिंग है और ये है कि सुनीता की सड़क की, सुनीता को सड़क की ज़िंदगी देखने में मज़ा आता है, यहाँ पर को होना चाहिए। अब प्रश्न बनता है कि तुम्हारे विचार से सुनीता को सड़क देखना अच्छा क्यों लगता होगा? तुम्हारे विचार से, ठीक है, अब क्यों लगता होगा? सुनीता अपने पैरों से चल नहीं सकती थी, इसलिए उसे बाहर की चीज़ों को देखने का मौका कम ही मिल पाता होगा और वह अकेलापन भी महसूस करती होगी। इसीलिए बेटा जब वो सड़क में आती थी तो उसे बहुत अच्छा लगता था, है ना। तो ये काम आप अपनी नोटबुक में लिखेंगे बहुत सफाई से बेटा, और लिखना भी है और साथ-साथ इनको याद भी करना है। तो ये हमारा आज का काम है। चलिए ओके बच्चों।